कक्षा बारह के समस्त छात्र अपना नौका विहार जो आपने सुमित्रा नंदन पंत का जो शीर्षक आप लोगों ने पढ़ा है गुंजन रचना से, उसका आप लोगों ने अवलोकन कर लिया। अब आपका बापू के प्रति आपका जो परिवर्तन शीर्षक है इस कक्षा बारह से इस वर्ष हटा दिया गया है, इसलिए आप लोग युगांत जो सुमित्रा नंदन पंत की सर्वश्रेष्ठ रचना है, इससे आप बापू के प्रति जो शीर्षक लिया गया है इसको आप लोग इसका अध्ययन स्वाध्याय करेंगे। तो सर्वप्रथम आप लोग शिक्षण कार्य से सर्वप्रथम सबसे पहले आप लोग सरस्वती नमः, सरस्वती नमः, और इसी के साथ आप लोग सर्वप्रथम आप लोग अवलोकन करेंगे, फिर आप लोग इसकी व्याख्या प्रसंग समेत। तुम मांसहीन तुम रक्तहीन हे अस्थि शेष तुम अस्थिहीन तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा केवल। हे चिर पुराण हे चिर नवीन तुम पूर्ण इकाई जीवन की, जिसमें असार भव शून्य लीन, जिसमें असार भव शून्य लीन, आधार अमर होगी जिस पर भावी की संस्कृति समासीन। तुम मांसहीन तुम रक्त अस्थि निर्मित निर्मित तुमसे नवयुग का तन, तुम धन्य तुम्हारा निस्वा निस्व त्याग है विश्व भोग, है विश्व भोग का वर्षाधन। इस सुन इस भस्म काम तन की रज से जग पूर्ण काम, जग पूर्ण काम नव जीवन जग जीवन बनी। अब आप लोग इसका सर्वप्रथम आप लोग इसका अवलोकन करेंगे। अब बापू के प्रति यहाँ पर सुमित्रानंदन पंत जी ने बापू के प्रति अपनी असीम श्रद्धा भाव प्रकट करते हुए उनके दुर्बल शरीर और आत्मशक्ति से सबको प्रेरित करना चाहता है, कहते हुए कहता है, प्रेरित करते हुए कहता है, कि तुम मांसहीन, तुम रक्तहीन, हे बापू तुम मांस से रहित और रक्त, मांस और रक्त से रहित केवल हड्डियों का ढांचा मात्र हो। हे बापू तुम मांस रहित और रक्तहीन, अस्थि शेष तुम्हारे अंदर और अस्थिहीन, अस्थिहीन, अस्थि माने हड्डियां, हड्डियों से रहित और कुछ ही मात्र शेष एक आध हड्डियां बची हुई, अर्थात तुम ढांचा मा, अस्थि शेष माने ढांचा मात्र हो। फिर से एक बार देख लीजिए, हे बापू तुम मांस से रहित, रक्त से हीन तथा हड्डियों से रहित ढांचा मात्र हो, बल्कि तुम्हें देखकर ऐसा लगता है कि मानो तुम्हारे हड्डियां हैं ही नहीं। और तुम शुद्ध बद्ध आत्मा केवल, और तुम, तुम्हारी वास्तविक शक्ति शारीरिक नहीं बल्कि आत्मिक है। तुम अर्थात कहने का तात्पर्य तुम्हारी शक्ति शरीर, शारीरिक क्षमताएं कम है, अर्थात आत्मिक शक्तियां अधिक हैं, और इसलिए तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा केवल, और तुम केवल जीवन मुक्त अर्थात तुम ज्ञान स्वरूप आत्मा हो, तुम ज्ञान स्वरूप आत्मा हो, इसलिए तुम शाश्वत भी हो और चिरनवीन, चिरपुराण माने पुरातन पुरुष हो, और तुम अनादिकाल तक नवीन भी रहोगे। यहाँ पे चिरपुराण चिरनवीन में विरोधाभास अलंकार। तुम पूर्ण इकाई जीवन की, और तुम हे हे गांधी जी तुम मानव जीवन की पूर्णता चरम आदर्श हो, अर्थात तुम मानव जीवन के चरम आदर्श हो। अर्थात और जिसमें असार भव शून्य लीन, और असार माने झूठ, असार माने झूठ या खोखलापन, जिससे हे गांधी जी जिससे मानव और तुम जिसमें विश्व की समस्त असारता अर्थात खोखलापन दूर करके मानव जीवन की चरम सार्थकता को प्राप्त करोगे। कहने का तात्पर्य फिर से एक बार देखिए, तुम पूर्ण इकाई जीवन की, तुम हे गांधी जिसमें हे गांधी जी तुम तुम में मानव जीवन की का चरम आदर्श निहित है, और जिसमें असार भव शून्य लीन, और जिसमें असार भव शून्य लीन का तात्पर्य है जिसमें विश्व की समस्त असारता लीन हो जाएगी। अर्थात कहने का तात्पर्य, संसार तुम्हारे मार्ग पर चलकर इस झूठेपन को को दूर करके मानव जीवन की चरम सार्थकता को प्राप्त करेगा। और आधार अमर होगी जिस पर, और जिन पर तुम जिन सिद्धांतों के आधार पर खड़े हो, तुम जिन सिद्धांतों के आधार पर खड़े हो वह अमर हैं, शाश्वत हैं। जिन आधारों पे आप खड़े हो वो अमर हैं और शाश्वत भी हैं। भावी की संस्कृत समासीन और भविष्य, इसलिए भविष्य की मानव संस्कृति को तुम्हारे ही आदर्शों पर खड़े होना होगा। अर्थात कहने का यह भविष्य के लोगों की जितनी भी मानव संस्कृतियां हैं सब आपके आदर्श पर ही खड़ी होंगी। अर्थात आपके द्वारा दिए गए विचार और ज्ञान ही मानव जाति के लिए आधार होंगे। इतने का काव्य सौंदर्य आप लोग देख लीजिएगा। काव्य सौंदर्य में इसमें सुमित्रानंदन पंत जी ने गांधी के प्रति श्रद्धा भाव को व्यक्त किया है और उन्हीं के आदर्शों को चिरस्थायी बताया है। भाषा संस्कृत निष्ठ खड़ी बोली, भक्ति रस, अभिधा और लक्षणा शब्द शक्ति, प्रसाद गुण, अलंकार विरोधाभास और अनुप्रास अलंकार है। इसके बाद आप और आगे बढ़ते हैं। तुम मांस तुम ही हो रक्त अस्थि, निर्मित जिनसे नव युग का तन। तुम मांस तुम ही हो रक्त अस्थि, जिस प्रकार मांस रक्त और अस्थि हड्डियों से, अस्थि माने हड्डियों, जिस प्रकार से मांस रक्त और हड्डियों से शरीर का निर्माण होता है, उसी प्रकार उसी प्रकार तुम्हारे सद आदर्शों से नवयुग का निर्माण होगा। उसी प्रकार तुम्हारे तन शरीर से नवनिर्माण, तुम्हारे शरीर से सदादर्शों का निर्माण होगा। तुम धन्य तुम्हारा निस्त्याग है विश्व भोग का वर साधन, और तुम और तुम्हारा स्वार्थ की भावना, तुम और तुम्हारा तुम्हारे स्वार्थ तथा त्याग की भावना भी धन्य है। है विश्व भोग का वर साधन और मानव जाति के कल्याण का, जो मानव जाति के इस संसार में मानव जाति के कल्याण का भोग करने का सबसे श्रेष्ठ साधन बनेगा। इस भस्म काम तन की रज से, और आगे कवि सुमित्रा नंदन पंत जी कहते हैं कि इस भस्म काम तन की रज से यह नवीन जगत अपनी समस्त काम मानी इच्छाओं और भावनाओं को भस्म करके यह समस्त जगत तुम्हारी कामनाओं को त्याग कर और स्वार्थ रहित निस्वार्थ भाव से को त्याग कर भारत को स्वतंत्र कराकर भारतवासियों को स्वतंत्रता प्रदान की। और जग पूर्ण काम नव जीवन जग जीवन, फिर से देखिए, और नवीन जगत और अपनी इच्छाओं और भावनाओं को भस्म करके उसकी धूल से सत्य और अहिंसा के सिद्धांत को प्राप्त करेगा। आगे जग पूर्ण काम नव जग जीवन, रज माने धूल, भस्म काम। और आगे देखिएगा आप लोग, जग पूर्ण काम नव जग जीवन, और जिस प्रकार ये तानो बनेगा सत्य अहिंसा के तानों बानों से मानवपन, जिस प्रकार ताने बानों के योग से सुंदर वस्त्र बनकर तैयार होते हैं, उसी प्रकार आपके द्वारा निर्धारित सत्य और अहिंसा रूपी तानों बानों से मानव जीवन सुखी और समृद्ध बन सकेगा। तो आपका फिर से काव्य सौंदर्य के अंतर्गत आप लोग देखिएगा, यहाँ पर कवि ने गांधी जी को आदर्श मान करके विश्व एकता में सहायक होने के लिए बताया है। संस्कृत निष्ठ खड़ी बोली है, उल्लेख यमक तथा रूपक अलंकार है, अभिधा लक्षणा शब्द शक्ति है, गीत काव्य है, मुक्तक रचना है, प्र, प्रसाद गुण है। और आगे कवि कहता है, सुख भोग खोजने आते सब अपने सुख, सुख भोग खोजने आते सब आए तुम करने, सत्य खोज जग की मिट्टी के पुतले जन, आत्मा के मन के मनोज।
आगे पंत जी कहते हैं, गांधी जी की महिमा का गान करते हुए कहते हैं, पंत जी पंत जी कहते हैं कि हे बापू, प्रायः समस्त प्राणी इस पृथ्वी पर जन्म लेकर, इस पृथ्वी पर जन्म लेकर सुख की कामना करते हैं, सुख की कामना करते हैं और आए तुम करने सत्य, और केवल तुम ही ही अपना जन्म लेकर इस पृथ्वी पर पर जन्म लेकर तुम ही सत्य की खोज करने के लिए अवतार लिया है। जग में मिट्टी के पुतले जन, और इस संसार में, जग माने संसार में जितने भी जन हैं, सब मानव मिट्टी से निर्मित एक पुतला है, मिट्टी से बना हुआ एक पुतला है। और सब तुम आत्मा के मन के मनोज, और तुम ही आत्मा के मनोज माने कामदेव, और वह मिट्टी से बनकर आता है जो मिट्टी में ही मिल जाता है। कहने का तात्पर्य मनोज माने कमल भी है और मनोज माने कामदेव भी होता है। तो यहाँ पर आगे देखिएगा, तुम आत्मा के मन के मनोज, तुम आत्मा के मन के मनोज, कहने का भाव यह है कि बापू आप भी मिट्टी से के बने हो, परंतु आपके उस मिट्टी निर्मित शरीर में सत्य आत्मा निवास करती तथा आप मन को प्रसन्न करने वाले कमल के समान हो। आज आपका संस्करण यहीं तक पढ़ाया जाएगा और इसके बाद में आपका नया अगले दिन आपको इसका अगला भाग आपको अगले उसमें पढ़ाया जाएगा। तो यहीं पर आपके लिए इसमें अभ्यास हेतु कार्य अगर हों तो अभ्यास हेतु करेंगे, नहीं तो अपना इसका अर्थ व्याख्या हिंदी में प्रसंग सहित आप लिखेंगे। धन्यवाद।